नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में बात करने वाले हैं nlc india stock के बारे में। तो शुरू करते हैं आज के 15 मिनट चार्ट की। अगर मैं बात करता हूं, जैसे ही स्टॉक ओपन होता है गिरावट हमें देखने को मिलती है, लेकिन अभी देख सकते हैं ऊपर जाने की कोशिश स्टॉक कर रहा है। बात करूं यहां पर एटी थ्री रुपीज़ नाइन्टी फाइव पैसे पर ट्रेड करता हुआ स्टॉक नज़र आ रहा है। थ्री आवर चार्ट को अगर हम देखते हैं, यहाँ पर अभी भी हमारा सपोर्ट ब्रेक नहीं हुआ है। सेवेंटी सिक्स रुपीज़ सेवेंटी थ्री पैसे के सपोर्ट पर बिल्कुल नज़रें बनाकर चल सकते हैं। यहाँ पर देखिए तेज़ी बनाने की कोशिश स्टॉक कर रहा है। अगर यही तेज़ी बरकरार रहती है तो आने वाले ट्रेडिंग सेशंस में जो टारगेट स्टॉक अचीव करेगा वो है एट्टी सेवन रुपीज़ फिफ्टी पैसे, नाइन्टी रुपीज़, यहाँ तक कि नाइन्टी टू रुपीज़ तक के टारगेट्स भी अचीव करता हुआ स्टॉक नज़र आ सकता है। तो आपके पोर्टफोलियो में स्टॉक शामिल है, कंटिन्यू होल्ड करें, लेकिन अभी फ्रेश बाइंग को अवॉइड करें। यहाँ पर एक देखिए रेजिस्टेंस लेवल बरकरार है, जब तक इस रेजिस्टेंस लेवल को स्टॉक ब्रेक नहीं करता कोई भी फ्रेश बाइंग नहीं करनी है। नाइन्टी फाइव रुपीज़ थर्टी सेवन पैसे के इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक होने दें, तभी कोई बाइंग का मौका बन सकता है। तो यहाँ पर भी वेट एंड वॉच की स्ट्रेटजी अपनाकर चलनी है। आपके पोर्टफोलियो में अगर पहले से ही nlc india hold है, कंटिन्यू होल्ड करके चल सकते हैं। देखिए जैसे ही बाइंग का मौका बनता है हम एक वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।